हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best cheapest reliable web hosting. तो दोस्तों आज के एक वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं एक बहुत ही सस्ता web hosting, साथ में एक ऐसा web hosting जिस पर आप रिलाई कर सकते हो। ठीक है, आप इस पर कंप्लीटली भरोसा कर सकते हो और साथ में इसका जो Discount Link है वो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आप डायरेक्टली वहां जाकर परचेस कर सकते हैं और आपको वहां पे 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा जो कि आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। ठीक है गाइस, तो इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Discount Link पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर और यहाँ पर आपको हमारे लिंक के थ्रू 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। जो 10% का डिस्काउंट है वो आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं best cheapest web hosting और जो कि साथ में रिलायबल भी हो, जिस पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं। ठीक है, क्यों कर सकते हैं, क्या बातें हैं, वो सब चीजें हम आगे इस वीडियो में देखेंगे। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, तो वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा और प्लान्स के बारे में, कौन सा प्लान लेना चाहिए, सब कुछ हम आगे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चीपेस्ट की जब हम बात करते हैं तो चीप का मतलब क्या होता है। देखिए, कई लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू होता है चीप का मतलब होता है कि जो सस्ता हो। ठीक है, और हमेशा ये जरूरी नहीं है कि आप जो सबसे सस्ती चीज देखते हो मार्केट में वो अच्छी हो, है ना। सस्ती चीज का मतलब ये होता है कि वो सस्ती है, चीप है। और काफी सारे लोग चीप वर्ड को इस तरीके से यूज करते हैं जो कि खराब है, है ना। लेकिन हम यहां पर बात कर रहे हैं एक ऐसी वेब होस्टिंग जिसको लेने से आपको सबसे बढ़िया फीचर्स देखने को मिलेंगे, सबसे अच्छा खासा प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा और कंपैटिबिलिटी WordPress के साथ वर्ल्ड बेस्ट कंपैटिबिलिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ठीक है, और ये सब कुछ आपको मिलेगा Bluehost पे। अब सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर यहां से आप एक वेब होस्टिंग परचेस करते हैं तो आपको हर होस्टिंग प्लान के साथ जो कॉमन चीज मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूं, वो है फ्री डोमेन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट मिलेगा और साथ में आपको क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन भी मिलेगा। ठीक है, अब फ्री डोमेन आप जाए डॉट कॉम लो, डॉट इन लो, जो आप लेना चाहो आप ले सकते हो और क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन आपको भी मिलेगा और एसएसएल सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा, ईमेल मार्केटिंग टूल मिलेगा, एसईओ टूल्स मिलेंगे, ये सारी चीजें जो है आपको हर प्लान के साथ मिलेंगे। ठीक है, तो ये चीज आपको अपने माइंड में क्लियर रखना है। अगर आप डोमेन पर अलग से पैसा खर्च नहीं करना चाहते तो यहां पर आप, यहां से आप डोमेन और होस्टिंग परचेस कर सकते हो, या फिर डोमेन आपका फ्री रहेगा और एसएसएल सर्टिफिकेट भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा और क्लाउडफ्लेयर सीडीएन जिसके लिए होस्टिंग से भी ज्यादा पैसा लगता है वो भी आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। ठीक है, तो ये चीज आपको अपने माइंड में क्लियर रखना है, तब आप समझ में आ जाएगा आपको कि क्यों मैं इसको चीपेस्ट बोल रहा हूं। ठीक है, हाँ, ऐसी कंपनियां भी आपको मिलेगी जो आपको थर्टी नाइन रुपीज में, फोर्टी रुपीज में, लेकिन उस वेब होस्टिंग को आप ना मतलब आ, एक महीने के मतलब हर महीने हमें एक बैंडविड्थ मिलती है, आप हर महीने सिर्फ एक या दो या तीन दिन उस वेब होस्टिंग का यूज कर पाओगे, उसके बाद वो जो होस्टिंग है वो बंद हो जाएगी, वो फिर उसके अगले, अगले महीने वापस चालू होगी। क्यों? क्योंकि आपको वहां पर जो बैंडविड्थ वगैरह एक्चुअल में मिल रहा है, जो स्टोरेज आपको मिल रहा है, जो बैंडविड्थ मिल रहा है, वो इतना कम होता है और उसमें आइनोड रेस्ट्रिक्शंस भी होते हैं, इस वजह से आपके साथ एक्चुअल में कम, वो बात हो रहा है कि आपको पैसा कम देना पड़ रहा है, ठीक है, लेकिन उस पैसे का फायदा नहीं उठा पाओगे, है ना। तो ये प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इतना मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब हम आगे की चीजें और देखते हैं। अब गाइस जो ब्लू होस्ट है ये एकमात्र ऐसी कंपनी है जो शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे WordPress होस्टिंग भी सेल करती है, ठीक है। अब ऐसा क्यों कर पाते हैं उसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा। उसका रीजन यह है कि WordPress कंपनी खुद ये बोलती है कि ब्लू होस्ट जो है WordPress वेबसाइट के लिए सबसे बेस्ट है, सबसे कंपैटिबल है, ठीक है, इसलिए खुद WordPress ब्लू होस्ट को रिकमेंड करता है। और इसी वजह से WordPress ने ये पावर भी दिया है ब्लू होस्ट को कि वो शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे WordPress होस्टिंग को सेल कर सकता है। अब हम शेयर्ड होस्टिंग के पेज पे आ गए हैं, ये रहे शेयर्ड होस्टिंग प्लान्स। अब हम दूसरे टैब में जाएंगे और यहां पर है WordPress होस्टिंग, ठीक है। अब हम दोनों को प्राइस को एक बार चेक करते हैं। शेयर्ड होस्टिंग में 169 बेसिक का, 279 प्लस का और 279 चॉइस प्लस का, ठीक है, यानी कि 169, 279, 279। अब WordPress होस्टिंग में देख लेते हैं हम 169, 279, 279, बेसिक का 169 प्लस का 279 और चॉइस प्लस का भी 279। ये और चीज क्लियर हो गई। यहां पर हमें इंडियन सर्वर भी मिलता है और यूएस सर्वर भी मिलता है। अगर आप इंडिया में ही टारगेट कर रहे हो अपने वेबसाइट को तो आप इंडियन सर्वर ले सकते हो, ज्यादा कॉम्प्लिकेशन में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और अगर आपको वर्ल्ड वाइड टारगेट करना है और उसमें इंडिया को भी टारगेट करना है तो आप यूएस सर्वर ले सकते हो। अब क्योंकि क्लाउडफ्लेयर का सीडीएन आपको मिल रहा है तो आपको यह सोचने की जरूरत नहीं है कि आपका डाटा सेंटर कहां पर है, यानी कि सर्वर आपका कहां पर है, आपको सोचने की जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी मैंने आपको एक छोटा सा लॉजिक बताया कि अगर इंडिया में टारगेट करो तो इंडियन सर्वर ले लो ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे, क्योंकि इंडिया की इंटरनेट की स्पीड कितनी कम है और यूएस की इंटरनेट की स्पीड कितनी ज्यादा है हमसे। अब ये सब चीजें मैं आपको डिटेल में बहुत सारे वीडियोस में मैंने बताया है, ठीक है, तो इसलिए बार बार ये बात नहीं बताऊंगा, लेकिन ये जो चीज है ये आपको माइंड में रखना है, ठीक है। तो ये हो गई बात क्लियर। अब हम देखेंगे कि ब्लू होस्ट में हमें क्या क्या मिलता है। देखिए हम यहां से क्या क्या ले सकते हैं। WordPress होस्टिंग मिलता है हमको यहाँ पे, मैनेज WordPress होस्टिंग मिलता है, वूकॉमर्स होस्टिंग मिलता है। वूकॉमर्स होस्टिंग मिलना एक बहुत ही बड़ी बात है क्योंकि वूकॉमर्स ऐसी एक बिजनेस प्लान है जो कभी भी फेल नहीं होता है, ठीक है। आप ई कॉमर्स बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो और ई कॉमर्स बिजनेस स्टार्ट करने के लिए जो होस्टिंग ली जाती है वो वूकॉमर्स होस्टिंग है। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप वूकॉमर्स बिजनेस जो है यानी ई कॉमर्स बिजनेस जो है आप शेयर्ड होस्टिंग और WordPress होस्टिंग में रन नहीं कर सकते, ये मतलब नहीं है इसका बिल्कुल भी। लेकिन गाइस कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स डाल के, थोड़ी कंपैटिबिलिटी बढ़ा के जो होस्टिंग बेची जाती है वो होता है वूकॉमर्स, जो कि पर्टिकुलरली वूकॉमर्स के लिए होता है, ठीक है। अगर आप WordPress होस्टिंग पे वूकॉमर्स रन करोगे तो भी बहुत बढ़िया चलेगा, ठीक है, कमाल का चलता है, मैंने किया है। शेयर्ड होस्टिंग पे भी बहुत अच्छा चलता है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेज हमें यहाँ पर वूकॉमर्स होस्ट में देखने को मिलेगा और इसी वजह से बहुत सारी कंपनियाँ वूकॉमर्स होस्टिंग में काम कर रही है और उस कंपनियों की लिस्ट में सबसे आगे ब्लू होस्ट चल रहा है, ठीक है। तो ये बात है। अब ये हो गई बात। इसके बाद आता है डेडिकेटेड होस्टिंग, यानी कि अगर आप कोई आ, सर्वर लेना चाहते हो अपना खुद का, वो कर सकते हो। वीपीएस होस्टिंग ले सकते हो, वर्चुअल प्राइवेट सर्वर आप खरीद सकते हो, जिससे आप अपनी खुद की होस्टिंग कंपनी स्टार्ट कर सकते हो और डोमेन्स आपको मिलेंगे, वेबसाइट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, मतलब वेबसाइट मतलब आप वेबसाइट बना सकते हो, ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकते हो, WordPress गाइडेंस मिलेगा, एसईओ सर्विस भी मिलेगी और WordPress डिजाइन कंपनी आपको करके भी देगी। मतलब ये सारे सर्विसेज जो है यहाँ पर आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई क्लियर। अब हम समझेंगे प्लान्स का, ठीक है। और प्लान्स को समझने से पहले मैं आपको बता दूँ, कभी भी कंपनी को किसी भी चीज के लिए आपको कॉल करना हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको होस्टिंग में कोई इश्यू आएगा और फिर आप कॉल करोगे, नहीं, इश्यू आने के चांसेस तो ना के बराबर है, क्योंकि ये बेस्ट है। अब आती है बात कि आपको ये कस्टमर केयर नंबर पे आप मान लो कि WordPress में कहीं अटक रहे हो, आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही है, आपने मान लो कि आपको ब्लू होस्ट को यूज करना नहीं आ रहा है, ठीक है, तो वो सारी चीजें जो है वो हेल्प करने के लिए ये नंबर है और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ये हेल्पलाइन चालू रहती है। आप जब चाहो तब इस नंबर पे कॉल करके हेल्प ले सकते हो किसी भी चीज के लिए, सिर्फ होस्टिंग का ही नहीं, आप आ, हर चीज का यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं प्लान्स के बारे में कि हमें कौन सा प्लान लेना चाहिए। अब गाइज, क्योंकि मैंने इस वीडियो को स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि यहाँ पर शेयर्ड होस्टिंग और WordPress होस्टिंग की प्राइस बिल्कुल सेम है, तो अगर ऐसा है तो हमें WordPress होस्टिंग लेनी चाहिए, क्योंकि WordPress होस्टिंग जो है उसकी परफॉर्मेंस शेयर्ड होस्टिंग से बेटर रहती है और इसीलिए बाकी सारी कंपनियाँ WordPress होस्टिंग को महँगा बेचती है, लेकिन ब्लू होस्ट जो है सेम प्राइस पर सेल करता है। तो ऐसे में आपको जो लेना चाहिए वो है WordPress होस्टिंग, ठीक है। फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं शेयर्ड होस्टिंग ही लेना है तो शेयर्ड होस्टिंग का ऑप्शन तो हमेशा ओपन है। अब मैं डिफरेंस बता देता हूँ शेयर्ड होस्टिंग और WordPress होस्टिंग में। यहाँ पर जो शेयर्ड होस्टिंग है उसके अंदर कुछ चीजें ऐसी होती है जो आपको यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है, यहाँ पर लिखा हुआ नहीं मिलता है हमको, ठीक है। लेकिन इसके अंदर हर होस्टिंग कंपनी का ये एक चीज होती है कि उनके होता है अंदर लेकिन दिखाते नहीं है। क्या होती है वो चीजें? RAM, input output process, core CPU, ये चीजें ऐसी होती है जो हमें यहाँ पे दिखती नहीं है लेकिन होती है, ठीक है। तो अब हर एक होस्टिंग प्लान का कुछ ना कुछ रैम होता है, कोर सीपीयू होता है, इनपुट आउटपुट प्रोसेस होता है, ठीक है। ये चीजें जो होती है शेयर्ड होस्टिंग में उस सर्वर पे होस्टेड सभी वेबसाइट्स के बीच में शेयर्ड होती है और WordPress होस्टिंग में आपके लिए डेडिकेटेड दी जाती है, मतलब उसमें किसी का कोई हिस्सा नहीं है, शेयर्ड बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होता है, ठीक है। अगर मान लो कि फर्स्ट प्लान में आपको वन जीबी रैम मिल रहा है तो वो वन जीबी रैम पूरा का पूरा आपका होगा, ठीक है। लेकिन शेयर्ड होस्टिंग में अगर आपको बेसिक प्लान में वन जीबी रैम मिल रहा है तो वो शेयर्ड हो सकता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि वो शेयर्ड होगा ही होगा, वो शेयर्ड हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन कि आपका सर्वर कहाँ रखा गया है, आपके उस सर्वर में आपके जो स्लॉट है उसमें और कितनी वेबसाइट्स है। हो सकता है कोई वेबसाइट हो ही नहीं, तो हो सकता है वो भी आपको डेडिकेटेडली मिल जाए, लेकिन गारंटी आपको WordPress में मिलती है। इसीलिए कई बार ये देखा जाता है कि शेयर्ड होस्टिंग की जो परफॉर्मेंस है वो WordPress होस्टिंग के बराबर रहती है, लेकिन अगर हम हमेशा हर केस को देखा देखते हैं तो वहां पर कहीं ना कहीं WordPress होस्टिंग की जो परफॉर्मेंस है वो ज्यादा रहती है, क्योंकि WordPress होस्टिंग में आपको गारंटी मिलती है। ठीक है, अब Bluehost एक ऐसी कंपनी है जो आपको बेसिक प्लान में भी वन जीबी रैम देता है, और कोई भी कंपनी आपको बेसिक प्लान में वन जीबी रैम नहीं देता है। क्यों? क्योंकि वन जीबी रैम देना बहुत महंगा पड़ता है बेसिक प्लान में, है ना, लेकिन Bluehost वो भी करता है, तो ये अच्छी बात है। और दूसरी जो कंपनियां आधी जीबी रैम देता है या फिर one point two five GB RAM देता है, यानी कि two fifty six M B RAM देता है, वो भी शेयरिंग रखता है शेयर्ड होस्टिंग में। ठीक है, तो आप सोचो कितनी खराब परफॉर्मेंस होगी उन कंपनियों की जो कि वो आप फिर भी आपसे होस्टिंग के महीने के दो सौ रुपए तक लेते हैं कोई कंपनी। ऐसी भी कंपनियों को मैं जानता हूं जो इतना खराब सर्विस देने के बाद भी दो सौ रुपए देती है, और काफी ऐसी सारी कंपनियां भी है जो चालीस रुपए कुछ लेकर आपको ऐसी सर्विस देती है। ठीक है, वहां पर आपको यूं नहीं लगता कि आपके बहुत ज्यादा पैसे बर्बाद हो गए, लेकिन पैसा वहां पर भी बर्बाद होता है। ठीक है, तो इसलिए अगर पैसा लगा रहे हो तो सही जगह लगाओ, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। ठीक है, अब प्लान्स के बारे में बात कर लेते हैं और हम WordPress होस्टिंग के प्लान के बारे में यहाँ पर डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि शेयर्ड होस्टिंग मुझे पता है ये वीडियो देखने के बाद आ, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो WordPress होस्टिंग ही परचेस करेंगे, क्योंकि सेंस उसी में बनता है। ठीक है, तो चलिए, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूं कि शेयर्ड होस्टिंग खराब है, आप शेयर्ड होस्टिंग ले सकते हो, बिंदास ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कहीं ना कहीं यार मुझे सही बताना पड़ेगा, जो जेन्युइन बात है वो मैं आपको बता रहा हूं कि WordPress होस्टिंग शेयर्ड होस्टिंग से हमेशा बेटर रहता है। ठीक है, तो चलिए अब बेसिक प्लान के बारे में बात करें। यहाँ पर जो है वन वेबसाइट आपको मिलता है, यानी कि आप एक वेबसाइट को बेसिक प्लान के साथ होस्ट कर सकते हो। ठीक है, तो और यहां पर आपको अनलिमिटेड वेबसाइट्स मिलती है और यहां भी आपको अनलिमिटेड वेबसाइट्स मिलती है। तो यहां पर आपको जो प्लान लेना चाहिए वो है बेसिक प्लान, अगर आप एक साल के लिए परचेस करते हो, ध्यान से सुनना, अगर आप एक साल के लिए परचेस करते हो तो बेसिक प्लान, और अगर आप तीन साल के लिए परचेस करते हो तो चॉइस प्लस प्लान। ठीक है, ये आपका बेसिक सा एक ओवरऑल गाइडेंस मैं आपको दे रहा हूं, ये आपको मानना ही पड़ेगा <laughs> यार, क्योंकि ये सच्चाई है, क्योंकि एक साल में क्या है कि आप एक से ज्यादा वेबसाइट शायद ही होस्ट करोगे, है ना। तो अगर आपके पास बजट है तो आप एक साल के लिए भी चॉइस प्लस ले सकते हो, लेकिन मैं वो सजेस्ट नहीं करता हूं कि एक साल के लिए लेने से अच्छा तो तीन साल के लिए आप बेसिक को भूल ही जाओ, है ना। तो ये मैं कह सकता हूं। लेकिन अगर आपको सिर्फ एक साल के लिए लेना है तो आप बेसिक प्लान लो, क्योंकि एक साल के अंदर अंदर जरूरी नहीं है कि आप दूसरा वेबसाइट बनाओगे बनाओगे, लेकिन तीस साल के अंदर अंदर, तीन साल के अंदर अंदर आप जरूर दूसरा वेबसाइट होस्ट करने के बारे में सोचोगे, और अगर उस वक्त आपके पास बेसिक प्लान हुआ तो आप दूसरा वेबसाइट होस्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसमें आपको एक ही वेबसाइट होस्ट करने की जगह मिल रही है। और यहां पर आप 100 वेबसाइट होस्ट करो, 200 वेबसाइट होस्ट करो, 300 वेबसाइट होस्ट करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके पास अनलिमिटेड स्टोरेज है।
अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, आप जो चाहे करो, ठीक है, पूरा कंट्रोल आपके हाथ में आ गया। तो ये फर्क पड़ जाता है इन दोनों प्लान्स के बीच में। लेकिन लेकिन बता रहा हूं, अगर आप बिल्कुल बिगिनर है, आपको पता नहीं है वर्डप्रेस वेबसाइट कैसे बनाई जाती है, अगर आपको एसईओ करना नहीं आता है, आपको ऐड चलाना नहीं आता है, आपको कुछ भी नहीं आता है, अगर इन केस आप बिल्कुल मतलब कॉलेज से अभी पास आउट होके निकले हो, आपको कोई आइडिया नहीं है, या फिर आप ट्वेल्थ के बाद ये सब चीजें कर रहे हो, कोई आइडिया नहीं है, आपके पास बजट नहीं है, आप रिस्क नहीं लेना चाहते, तो आपके लिए ये वाला प्लान सही है, सस्ता भी पड़ता है और आप ट्राई करके देख सकते हो एक बढ़िया होस्टिंग कंपनी के साथ, है ना। आप शायद एक सस्ता होस्टिंग कंपनी लेकर ट्राई करोगे तो शायद आपकी बात नहीं बनेगी, क्योंकि वहां पर आपको अच्छा स्टोरेज नहीं मिलेगा, अच्छा बैंडविड्थ नहीं मिलेगा, अच्छे खासे स्पीड अप टाइम नहीं मिलेगा। बिना अप टाइम के आप क्या कर लोगे? बिना अप टाइम के आपकी सारी मेहनत वेस्ट है। यहां पर आपको कमाल की अप टाइम मिलती है, 99.95% की अप टाइम मिलती है। और बाकी अगर सीखने की बात है तो गाइज आप आ सकते हैं यूट्यूब पे। यूट्यूब पे आने के बाद जो मैं बता रहा हूं आपको वो सर्च करना है। आप सिंपली सबसे पहले तो होस्टिंग परचेस कैसे करते हैं, ठीक है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, होस्टिंग परचेस करते हैं। आप टाइप करो यूट्यूब पे Bluehost Hosting, ये रहा हमारा पहला वीडियो, ऑरेंज कलर का ये जो थंबनेल है, आप इसे पर देख लो, आपको सारा समझ में आ जाएगा। Discount Link आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और जो आप ये वीडियो अभी देख रहे हो इसमें भी आपको Discount Link मिल जाएगा, ठीक है। खरीद लोगे एक बार, ठीक है, डोमेन होस्टिंग, एसएसएल सर्टिफिकेट सब कुछ बताया मैंने इसके अंदर, वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करते, थीम कैसे इंस्टॉल करते, सब कुछ बताया मैंने चौदह मिनट के अंदर। लेकिन उसके बाद अगर आपको वर्डप्रेस पूरा अगर सीखना है, मान लो वर्डप्रेस भी आपको अभी फिलहाल नहीं आता है, तो आ जाओ फिर से यूट्यूब पे और यहां पर लिखो वर्डप्रेस ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर्स और आगे आपको टाइप करना है डी, और यहां पर आपको हमारे चैनल के साथ नाम के साथ एक कीवर्ड मिलेगा। ये कीवर्ड हमने आपके लिए बनाया है ताकि आप लोगों को दिक्कत ना आए। WordPress tutorial for beginner DMarketing wall. यहां पर आपको ये वीडियो मिलेगा हमारा, जिसपे आपको नौ लाख सत्रह हजार व्यू अभी फिलहाल है। हो सकता है जब आप ये वीडियो देखोगे तो एक मिलियन व्यू टच हो जाए, ठीक है, मतलब दस लाख व्यू इस पे कंप्लीट हो जाए। तो ये इस वीडियो के अंदर ये चार घंटे का वीडियो है, मैंने यहाँ पर होस्टिंग आपको परचेज करके दिखाया है, SSL certificate, domain, WordPress install करना, वर्डप्रेस के अंदर की हर एक छोटी छोटी चीज को कैसे चेंज किया जाता है, कैसे क्या किया जाता है, कस्टमाइजेशन, सब कुछ बताया मैंने इस वीडियो के अंदर। एक बार इस वीडियो को देखोगे ना, आपका पूरा करियर सेट हो जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि आपको किस रूट पे चलना है। ये वीडियो आपको वो चीज सिखाता है। इस वीडियो को आप तीन चार घंटे दे दो, आपके आने वाले पचास साल सुधर जाएंगे, है ना। तो ये वीडियो आप बैठ के देख सकते हो, ठीक है। इन दोनों वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब बाकी चीजें देख लेते हैं। बेसिक प्लान में लोगे तो आपको पचास जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिलेगा। मार्केट में कोई भी आपको बेसिक प्लान में पचास जीबी का एसएसडी स्टोरेज नहीं देता, क्योंकि एसएसडी स्टोरेज बहुत महंगा पड़ता है। अनलिमिटेड बैंडविड्थ आपको मिलेगा, कमाल की बात है, बेसिक प्लान में अनलिमिटेड बैंडविड्थ कोई नहीं देता है। Hundred plus free WordPress themes, कमाल की बात है ये फिर से, चलो ये शायद कोई दे देगा आपको। डोमेन बहुत सारे लोग देते हैं, ये कंपनी भी दे रही है। Free staging environment, WordPress hosting में फ्री स्टेजिंग एनवायरनमेंट हर कंपनी देती है, ठीक है। स्टेजिंग एनवायरनमेंट से क्या होता है कि आप अपने वेबसाइट पे कभी भी कोई चेंजेस करना चाहते हो, ठीक है, और तो आप क्या करते हो, उसको अंडर कंस्ट्रक्शन मोड में रखते हो, ठीक है, और फिर चेंजेस करते हो ताकि जो लोग साइट पे उस टाइम पर आते हैं उनको साइट टूटी फूटी ना दिखे। लेकिन इससे क्या होगा, आप अंडर कंस्ट्रक्शन मोड में आपका बिजनेस बंद हो गया ना, आपका ब्लॉग बंद हो गया ना, ठीक है, तो वो नुकसान की भरपाई कैसे होगी, नहीं हो सकती। तो उसके लिए स्टेजिंग एनवायरनमेंट होता है, आप अपने वेबसाइट की एक कॉपी कर लो, ठीक है, उस कॉपी पे काम करो, तब तक आपकी पुरानी वेबसाइट चलती रहेगी, और जैसे ही आपका कॉपी पे काम कंप्लीट हो जाएगा आप कॉपी को रिप्लेस कर लो पुराने वाले के साथ, ठीक है, तो पुराना वाला हट जाएगा और आपकी कॉपी वाली वेबसाइट जो है आ जाएगी, ठीक है। तो इससे आपका साइट हमेशा चलती रहेगी और आपका बिजनेस का लॉस नहीं होगा, आपके ब्लॉग पे जो ट्रैफिक वगैरह आता है उसका लॉस नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो ये वर्डप्रेस होस्टिंग जो है आपको एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड करवाती है। अब सीडीएन मिलता है, ईमेल मार्केटिंग टूल मिलता है, वर्डप्रेस वेबसाइट माइग्रेशन मिलता है, जो कि मार्केट में जिसके वैल्यू दो हजार रुपए की होती है वो आपको यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। दूसरी होस्टिंग कंपनीज आठ सौ रुपए तक लेती है माइग्रेशन के। आप बाहर से कराओगे, अगर लोकली किसी बंदे से आप कराओगे वो दो हजार रुपए लेगा, लेकिन यहाँ पर आपको माइग्रेशन फ्री में मिलता है। अब माइग्रेशन एक ऐसी चीज है जो कंपलसरी नहीं है, मतलब जो लोग पहली बार होस्टिंग ले रहे हैं और अपने होस्टिंग पे अपने वेबसाइट बनाएंगे खुद, उनके लिए ये चीज बेस्ट है, उनके कोई काम की चीज नहीं है माइग्रेशन। लेकिन मान लो किसी की ऑलरेडी होस्टिंग चल रही है किसी और होस्टिंग कंपनी के साथ और वो अपने उस होस्टिंग पे चल रहे वेबसाइट को ब्लू होस्ट में लेके आना चाहते हैं, तो Bluehost company free of cost migrate करके देगी। इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो ये चीज ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। अब दूसरा प्लान देख लेते हैं, प्लस, जिसके बारे में ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि प्लस और चॉइस प्लस जब एक ही प्राइस में मिलता है तो चॉइस प्लस में दो एक्स्ट्रा चीजें मिल रही है, वो क्यों ना लें हम, तो हम चॉइस प्लस लेंगे, ठीक है। और डेली वेबसाइट बैकअप वहां पे हमें एक्स्ट्रा मिलता है, डोमेन प्राइवेसी मिलता है। अब डेली वेबसाइट बैकअप जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, क्योंकि गाइज बैकअप लेना, आप सोचोगे कि अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया है तो आप सोचोगे यार बैकअप लेना कौन सी बड़ी बात है, हम खुद से ले लेंगे बैकअप, ठीक है, कंपनी बैकअप ले रही है उससे हमें क्या मतलब एक्स्ट्रा फायदा हो रहा है, हम खुद से बैकअप ले लेंगे। लेकिन गाइज क्या होता है ना कि अगर मान लो आप किसी दिन थोड़ा काम करते हो और आप बिजी हो जाते हो, आप सोचोगे कि मैं रात को वापस आके बैकअप ले लूंगा, ठीक है, आप काम करने के बाद शाम को कहीं निकल गए, आप लेट हो गए, लेट आके आप अगर आप सो गए और मान लो कि कुछ प्रॉब्लम हो गई साइट पे, ठीक है, और अगले दिन जब आप काम करोगे तब आपके साइट पे कुछ प्रॉब्लम आ गई और कल रात को तो आपने बैकअप लिया ही नहीं था, क्या करोगे ऐसे में? कुछ नहीं हो सकता। तो उसके पिछले दिन आपने जितनी भी मेहनत की थी सब वेस्ट हो जाएगा। लेकिन ये एक ऑटोमेटिक प्रोसेस है, ठीक है, जो होस्टिंग लेती रहती है बैकअप, हर रोज लेती रहेगी, आपको हमेशा एक बैकअप मिलता रहेगा, ठीक है। अब मैं अपनी बात करता हूं, मेरे पास है 95 वेबसाइट्स, क्या मैं बैकअप ले सकता हूं 95 वेबसाइट्स का रात को सोने से पहले? इंपॉसिबल है यार, इंपॉसिबल है। लेकिन होस्टिंग कंपनी तब भी ले रही है, तो मेरा कितना सारा पैसा बच गया, कितनी सारी मेहनत बच गई, कितना एक्स्ट्रा प्रॉफिट मुझे मिला, कोई दिक्कत नहीं आती मुझे। मेरे अब मैं, आप सोचोगे एक बंदे के पास 95 वेबसाइट कर क्या रही है, गाइस ये मेरे क्लाइंट्स की वेबसाइट है, जिसमें से 75 वेबसाइट जो है मेरे क्लाइंट्स की है और 20 वेबसाइट मेरी है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से काम चलता है। अब बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बताता हूं, प्लस और चॉइस प्लस में से हम चॉइस प्लस ही क्यों ले रहे हैं, प्लस क्यों नहीं ले रहे, ठीक है। प्लस प्लान यहाँ पे कर क्या रहा है, इस सेम प्राइस में अगर प्लस प्लान अगर यहाँ पे दिया जा रहा है, ठीक है, और उसी प्राइस में दो एक्स्ट्रा चीजें मिल रही है, तो प्लस प्लान को यहाँ पे रखा ही क्यों है, सब तो यही लेने वाले हैं ना। तो गाइस यहाँ पर आता है एक नया गेम प्लान जो बहुत सारी कंपनियां करती है और हर कंपनी को करना पड़ता है कुछ ना कुछ ऐसा, ठीक है, उनके बिजनेस को आगे लेके चलने के लिए उनको भी पैसा कमाना होता है, करना पड़ता है बहुत सारी कंपनियों को। आप देखो इसका रिन्यूअल कॉस्ट कितना है, तीन सौ रुपए, इसका रिन्यूअल कॉस्ट देखो चार सौ रुपए और इसका रिन्यूअल कॉस्ट पांच सौ रुपए। यहां आ गया फर्क। जब आप इसको रिन्यू करोगे तीन साल बाद तो इसके लिए आपको पांच सौ रुपए देने हैं और इसके लिए आपको चार सौ रुपए देने, तो ये फर्क आ गया, और इसके लिए आपको तीन सौ रुपए देने। अब गाइज ये ऐसा दिखाया जाता है, लेकिन इसका भी एक सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन ध्यान सुनना, ना तो आपको ये तीन सौ रुपए देने पड़ेंगे, ना तो आपको ये चार सौ देने पड़ेंगे, ना ही आपको पांच सौ देने पड़ेंगे। ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज है। जब आपका रिन्यूअल का टाइम आएगा उससे एक महीने पहले, एक महीने पहले आपको कंपनी से कांटेक्ट करना है इस नंबर पे, कस्टमर केयर में आपका फोन उठाया जाएगा, आपको टेक्निकल टीम आपसे बात करेगी, ठीक है, टेक्निकल टीम क्या आपसे सेल्स टीम बात करेगी। सेल्स टीम से बात करते वक्त आप उनको कहना कि आपको अपना होस्टिंग का रिन्यू करना है, ऑफर क्या चल रहा है। अगर आप डायरेक्टली रिन्यू करोगे तो आपको पांच सौ रुपए लगेंगे, और ये डायरेक्टली रिन्यूअल ही तो होस्टिंग कंपनी का सबसे बड़ा प्रॉफिट होता है। तो इसलिए आपको डायरेक्ट रिन्यू नहीं करना है, आपको इस नंबर पे फोन करना है और होस्टिंग के बिजनेस में ये बात लिख के ले लो आप, जो प्रॉफिट बनता है ना वो रिन्यूअल के टाइम पे बनता है, और रिन्यूअल के टाइम पे जो प्रॉफिट बनता है वो कंपनी कभी छोड़ेगी नहीं। तो इसलिए आपको जो रिन्यूअल मिलेगा वो इसी प्राइस पे मिलेगा जिस प्राइस पे आपने खरीदा है। तो ना तो आप अगर आप चॉइस प्लस प्लान भी आपने अगर खरीदा होगा तो आपका रिन्यूअल टू सेवेंटी नाइन रुपीज में ही हो जाएगा। यहाँ, यहाँ तक कि आपको बेसिक प्लान के रिन्यूअल की प्राइस भी नहीं देनी पड़ेगी, यानी कि जो तीन सौ रुपए यहाँ पर आपको दिख रहे हैं वो भी आपको नहीं देना पड़ेगा। ठीक है गाइस, तो ये था सीक्रेट, और ये मैं हमेशा जब भी वीडियो बनाता हूं उसके सबसे लास्ट में बताता हूं। जिन लोगों ने इस वीडियो को यहां तक देखा होगा उनको बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है। Discount Link तो उनको मिला ही मिला, साथ में ये एक्स्ट्रा चीज भी पता चल गई होगी। ठीक है गाइस, तो Discount Link डिस्क्रिप्शन में है, सारी चीजें मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दी है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो मुझसे कमेंट पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना यार, क्योंकि यही इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि आप इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि इससे हमें और, आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। ठीक है गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि इसी तरह के ऑफर्स मैं आगे भी लेते लेके आऊंगा और होस्टिंग कंपनीज के मैं चेक करूंगा। जब मैं चेक कर लूंगा, काफी सारे होस्टिंग कंपनीज का मैं अभी फिलहाल चेक कर रहा हूँ। धीरे धीरे जैसे जैसे मुझे चीजें समझ में आती जा रही है वैसे वैसे मैं उन चीजों पर वीडियो बनाऊंगा, उनके ऑफर्स लेके आऊंगा, उनका Discount Link अगर मेरे हाथ लगता है Discount Link भी लेके आऊंगा। तो उन सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो इसलिए, और इसके अलावा सिर्फ यही नहीं, बहुत सारे थीम्स, प्लगइन्स, इनके Discount Link भी है मेरे पास, तो मेरे काफी सारी वीडियोस में मैं वो प्रोवाइड करवाता हूँ। इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में शायद मैं डाल दूंगा अगर मुझे याद रहा तो, ठीक है। और काफी सारे टूल्स है, ईमेल मार्केटिंग टूल्स है, उनका भी Discount Link है मेरे पास। तो ये सारी चीजें जो है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो आपके सामने वो वीडियोस आते रहेंगे। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। ठीक है, तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा। पसंद आया वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी भूलिए, इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।